बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आज है तारीख 20 सितंबर 2022, दिन है मंगलवार। आप देख रहे हैं YouTube channel news connection Saudi Arabia. मैं हूं रहमत अली, लेकर हाजिर हूं आज का नया अपडेट आपके लिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने आपको इस वीडियो में saudi arabia से सामान अपने घर होम कंट्री कैसे भेजे, इस समस्या का समाधान इस वीडियो में कर दिया है, वो भी saudi गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड प्लेटफॉर्म के माध्यम से। इस सर्विस के माध्यम से आप टाइम टू टाइम अपने सामान को ट्रैकिंग कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि आपका सामान का स्टेटस क्या है, सामान अभी आपका कहां तक पहुंचा। अगर आप saudi arabia से छुट्टी जाने वाले हैं और इसी कारणवश आपका सामान ज़्यादा हो जाए तो आपको इस प्रॉब्लम से यह वीडियो निजात दिला सकता है। अगर कोई इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप अपना सामान जाने से एक सप्ताह या दस दिन पहले भेज सकते हैं। अगर कोई समस्या नहीं हुई तो आपका सामान दस दिनों के अंदर आपके बर्थ पैलेस, आपके कंट्री पहुंच जाएगा, वो भी लो कॉस्ट प्राइस पर, यानी सस्ते दामों पे। इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप किसी भी कंट्री जैसे इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, फिलीपींस, नेपाल या और भी किसी कंट्री में आप इंटरनल या एक्सटर्नल सामान भेज सकते हैं। तो चलिए आपको पूरा प्रोसेस बता दें और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें, क्योंकि यह समस्या सभी बाहरी देशों में रहने वाले लोगों के साथ होता है और वह अपने मुल्क सामान तो भेजना चाहते हैं लेकिन जानकारी के अभाव में यह काम नहीं कर पाते हैं। तो चलिए जानते हैं सामान भेजने का, कार्गो करने का पूरा प्रोसेस। saudi arabia के सऊदी पोस्ट के माध्यम से यह सर्विस आपको saudi arabia के किसी भी शहर में रहते हैं, हर जगह यह सर्विस आपको सऊदी पोस्ट दे रही है। आप आसानी से सऊदी पोस्ट के माध्यम से कार्गो कर सकते हैं। जो लोग इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या किसी और भी देशों के नागरिक है, saudi arabia से सामान अपने मुल्क भेजना चाहता है तो उसे चाहिए कि saudi गवर्नमेंट के ऑथराइज प्लेटफॉर्म सऊदी पोस्ट के माध्यम से, से ही सामान भेजे। सऊदी पोस्ट आपको अपने सामान का ट्रैकिंग करने की सुविधा भी देती है, वो भी लो कॉस्ट प्राइस पर। और इस सर्विस के माध्यम से आप कम समय में सुरक्षित सामान अपने घर के नज़दीकी पोस्ट ऑफिस तक पहुंच जाएगा। saudi arabia के famous news source life in Saudi Arabia पर एक कस्टमर ने अपना सामान सऊदी पोस्ट के माध्यम से भेजा और वह अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए बताता है कि हाल ही में उसने 30 केजी सामान सऊदी पोस्ट के माध्यम से अपने मुल्क पाकिस्तान के लाहौर शहर में भेजता है, जिसकी 30 केजी सामान की टोटल कॉस्ट दो सौ छिहत्तर रियाल पड़ता है। दो सौ छिहत्तर रियाल को 30 केजी के सामान को डिवाइड करते हैं तो प्रति केजी आपको 9 रियाल पड़ेगा। जब वह सामान saudi arabia के जद्दा सिटी से लाहौर भेजता है तो लगभग 11 दिनों के अंदर सामान पहुंच जाता है। और वह कहता है, मैंने अपने हाथों से 30 केजी सामान बॉक्स तैयार कर लिया और आप अपने सहूलियत के हिसाब से 20 केजी का भी पैकेट सऊदी पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं। मुझे पाकिस्तान में किसी भी प्रकार का कस्टम चार्ज नहीं पेड करना पड़ा। उस बॉक्स के अंदर अधिकतर सामान हमने ड्राई यानी सूखा सामान जैसे कपड़े, जूते, ड्राई फूड, घरेलू इस्तेमाल में होने वाले आइटम को उस बॉक्स के अंदर रखा। आपके जानकारी के लिए बता दें कि लिक्विड आइटम पे पाबंदी है। उसने कहा, पाकिस्तान कस्टम अधिकतर बॉक्स को ओपन करके खोलकर चेक करता है, इसीलिए आप प्रोहिबिटेड मटेरियल, जिस मटेरियल पे रोक लगा गया है उसे बॉक्स के अंदर नहीं रखें ताकि आपका बॉक्स पाकिस्तान कस्टम आपका बॉक्स को जब्त नहीं करे। यदि आपके पास बॉक्स नहीं है तो सामान को पोस्ट ऑफिस में ले जाकर अतिरिक्त शुल्क देकर आप अपना सामान वहां पर पैक करवा सकते हैं। सऊदी पोस्ट की सबसे बड़ी बात यह है कि सामान घर के नज़दीकी पोस्ट ऑफिस तक पहुंचाता है। आपके कंट्री के कस्टम बहुत जल्दी ही सामान को रिलीज कर देता है, क्योंकि यह सऊदी गवर्नमेंट के सोर्स के माध्यम से सामान वहां तक पहुंचता है। अगर आप डोमेस्टिक कार्गो करना चाहते हैं तो 50 केजी तक का सामान भेज सकते हैं, या फिर इंटरनेशनल कार्गो करना चाहते हैं तो 20 से 30 केजी का बॉक्स तैयार कर सकते हैं। सऊदी पोस्ट आपके कार्गो को ट्रैकिंग नंबर प्रोवाइड कराएगा ताकि आप अपने सामान को ट्रैकिंग कर सकें। आपके जानकारी के लिए बता दें कि अलग-अलग देशों के लिए शुल्क में फ़र्क पड़ सकता है। चलिए कुछ देशों के प्रति केजी कितना प्राइस पड़ेगा आपको बता दें। अगर आप 20 केजी सामान इंडिया एक्सप्रेस पार्सल के माध्यम से भेजते हैं तो एक सौ नवासी सऊदी रियाल पड़ेगा और इकोनॉमिक पार्सल में आपको 140 सऊदी रियाल। अगर पाकिस्तान 20 केजी सामान कार्गो करते हैं एक्सप्रेस सर्विस में एक सौ पैंसठ सऊदी रियाल, जबकि इकोनॉमिक सर्विस में 140 सऊदी रियाल पड़ेगा।
दोस्तों, आपके जानकारी के लिए हम बता दें, हम saudi arabia से रिलेटेड नए नए न्यूज़ को अपने चैनल पे पोस्ट करते रहते हैं। आप saudi arabia से रिलेटेड नए अपडेट को सुनना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मेरे वीडियो को लाइक कर दे और मेरे वीडियो से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।